हलो एवरीवन वेलकम टू यॉर क्लास यॉर फ्यूचर यूटूब चैनल पे आज हम डिस्कस करेंगे एर्थ स्टाइंडेड हिंदी सब्जेक्ट का पार्ट नव मोबाइल का बोल बाला इस पार्ट का प्रश्णोत तर आज हम डिस्कस करेंगे इसके पहले के वीडियो में मैंने बड़े ही डीटेल में इस लसन को मैंने पढ़ाया है तो आपको अगर अभी तक आपने वहां वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल चाएगा तो चलिए देखेंगे मोबायल का बोल बाला कोशनांसस इन अन्थांदर इवत्नावीन मड़ोंरी मोबायल का बोल बाला इपाठध प्रश्णुत्तर गळा इनन नावो डिस्कस मड़ोंनों इदे केंटनू मुँच्चे एन अन्थांदर इवीडियो दल्ली ना नीन मड़ितनी इपाठवन्ना अत्तेंत विवरा वागी हिंदी प्लस कनड़ एडो भाश्यकलली ना इविवरने मड़ितनी तो नी वनवेले इल्ली वर्गु आ विडियो ना नूडिलना अन्थांदर आ विडियो द वन्दो लिंक कनना तमगे इविडियो द डिस्क्रिप्शन बॉक्स नली तमगे दो रहे हो दो सो बनी पहले देखेंगे हम शब्धात सदी युग उदास निराश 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 अंदरे निराशे दुखी ओके दुखा मूँच मीन से मूँच मीन से मास्तक नेक्स्ट पूँच यानि की दुम पूँच का मतलब होता है दुम कनडा दली बाला इंग्लिश नली तेल ओके अवकात योग्यता अंदरे योग्यते गुस्सा क्रोध सिट्टु माफी क्षमा अंदरे क्षमेल छाती सीना चस्ट उके रे रे तर थाल उके रे गारी के जुदाई बिच्छडना रे पेरे यागोदू कसूर दोश दोश तप्पू अंतर्थ धूम वैभव थाट बाट धूम वैभव थाट बाट के वैभवा हाल स्थिति हाल स्थिति अंदरे परस्थिति मुखड़ा मुख चहरा मुखड़ा इसका मतलब होता है मुख चहरा अंदरे मुखा वदना सरी ना नाराज आक्रोशा नाराज आक्रोशा उके अंदरे सिट्टा गोदू अत्वा कोपिस कोळो दू नाराज अंतर्थ अंदरे उके कनड दलीन इद आर्थ ध्वनी अंतने आ कुद्धे ओके ना मजाल सामर्थ नम्मा उंदू सामर्थalten योग्यत्त अंद नोँ हेल पोध योग्यत्ति अंतननों हेल पोध ओके मजाल सामर्थ अत्वा में कियさकते है कि योग्यत्त और गोद तसे हम कनड़ा में केसकते है कि yogi सलोना सुन्दर सच सत्य निजा अंतर था वक्त समय चिट्टी पत्र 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 बरती वला चौकना चकित होना अंदर आशर्य पड़ूदू अफसोस विशाद वेक्त पड़िसू अफसोस अंदर अत्वा दुख अंतनू अर्था दिलासा सांत्वना अंदर सांत्वना हेड़ोदू उपरीड़ूदू शाश्वत स्थाई अंदर स्थिरवागी रोधू शाश्वत वागी रोधू श्थाई रूपदल्ली रोधू खोज, शोध, जाँच, तलाश खोज अंदर शोध हमाड़ोदू जाँच अंदर तलाश हमाड़ोदू एड़ो इदर लेच्च कमी वंदे आर्थावना कोड़ते खोज, शोध, जाँच, तलाश, सफर, यात्रा, सफर, यात्रा, यात्रे ना माड़ोदू सरी ना तो नेक्स्ट हम देखेंगे एक वाख्य में उत्तर लिखिये वंदू वाख्य दल्ली उत्तर इसली इसमें पहला है जाँच, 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 जाँ इंड़सेंस क्या होता है यहाँ पर एक कॉर्नर मू ले अंतर था ओके ना मू ले ले यार इदे रे टेलीफोन दूसरा प्रश्ण है टेलीफोन के पास अपना मोबाइल किसने रखा किसने रखा टेलीफोन के पास अपना मोबाईल किसने रखा दरे टेलीफोन इना बढ़ी तना मोबाईल अनना यारू इटरू और इसका उत्तर है टेलीफोन के पास मिस्टर शर्मा ने अपना मोबाईल रखा किसने रखा आपना मोबाईल मिस्टर शर्मा ने तेलिफोन अदा हद्तिरा मिस्टर शर्मा अनो वरुतन मोबाईल अना इटरू सब लोग किसे अपनी चाती से लगाए घूमते हैं सब लोग किसे अपनी छाती से लगाए घूमते हैं सब लोग मोबाइल को अपनी छाती से लगाए घूमते हैं सब लोग किसे अपनी चाती से लगाएं घूमते हैं मोबाईल को सब लोग मोबाईल को अपनी चाती से लगाएं घूमते हैं प्रस्ट नम्बर 4 किसके मुकडे पर धूल जमी हैं? यारा मुखद मेले धूल जमे आगी दे अत्वा धूल कूती दे अंतार था टेलीफोन के सलोने मुकडे पर धूल जमी हैं? उत्तर फिर एक बार देखेंगे टेलीफोन के सलोने मुखडे पर धूल जमी है टेलीफोन इना सलोने सलोने कार्थ होता है सुन्दर ओके तेलीफोन इना ओंदो सुन्दर मुखडा मेले धूल कूती दे ओके next कुशन नमबर 5 मोबाइल का अग्रज कौन है अग्रज यानिकी बड़ा बड़ा भाई हमने देखा है ना भी मोबाइल इन किंतनो मोबाइल इना दोड़ा अणना यारू उत्तर है टेलीफोन मोबाइल का अग्रज है फिर एक बार हम उत्तर को देखेंगे टेलीफोन मोबाइल का अग्रज है टेलीफोन मोबाईल लिना दोड़ना निदाने किसको देखकर दोनों चौंक गए किसको देखकर दोनों चौंक गए दोनों का मतलब होता है यहाँ पर टेलीफोन और मोबाईल तो किसको देखकर टेलीफोन और मोबाईल चौंक गए चौंक जाना यानि के चकित हो जाना यारनना नोड़ी इबबरू आशर्य गुंडरू चकित गुंडरू इली इबबरू अर्था इनरे मोबाइल हागो टेलिफोन चलिए उत्तर देखेंगे बकसे में पड़े पुरानी चित्ती को देखकर दोनों चौंक गए उत्तर फिर्येक बर देखेंगे बकसे में पड़े पुरानी चित्ती को देखकर दोनों चौंक गए इनरे बकसे अब्यक्स ने इनरे बॉक्स नल्ली अथवा डब्ब दल्ली बिद्धिर वन्त हाँ हलेय पत्रवन्न नोडी इब्बरू चकीत गोंडरू अथवा आशर्य गोंडरू नेक्स्ट में कोशन दो या तीन वाक्यों में उत्तर लिखे ये ड़ो मूर वाक्य दल्ली उत्तर से पहला है टेलिफोन मन ही मन मोबाइल के बारे में क्या कहां टेलिफोन तन्ना मन से नल्ली मोबाइल ना बग्गे ये नो हेली तू उत्तर है तेलिफोन मन ही मन मोबाइल के बारे में कहता है कि दिखने में चुहे जैसा ना मूच ना पूच फिर भी इसकी इतनी पूच चल दूर हट मुझ से आकर बैठ गया मेरे पास तेरी अवकाधी क्या है मेरे सामने ठीक है तो चलिए उत्तर एक बार फिर से देखेंगे टेलिफोन मन ही मन मोबाइल के बारे में कहता है कि दिखने में चुहे जैसा ना मूच ना पूच फिर भी इसकी इतनी पूच चल दूर हट मुझ से आकर बैठ गया मेरे पास तेरी अवकाथी क्या है मेरे सामने प्लेन अणे तेरी टेलिफोन तन मनसी नोणेगे मोबाइल बग्यें तनरे नोडो दक्कान्तू चुहे जो इलिफराईदीया निनके एनो मूच न्रे मीस इउविल्ला पूच न्रे बालनु इल्ला आधरू निननके इस्टोंदू तो एनाँ तंदरे महत्वानां नडए य। न इंदा दूरहोगो नीनू, बंदुक बिट्टी आना ना थ्रा, कुट कोलके, निन आनम्मुंदकू, निन वंद हेसी आत्ते एनी दे, निनने दोंद इन इम्पोर्टन्स इदे नन्मुंदे बंदो कुड़ो वस्टू इन अश्टोंद महत्वद हुना अन्थेले टेलिफोन इन मड़ते तना मनसी नली ये मोबाईल बग्ये इरीती आगी मातन आड़ते चलिए देखेंगे दूसरा प्रश्ट टेलिफोन के बाते सुनकर मोबाईल ने क्या कहां? उत्तर है टेलिफोन के बाते सुनकर मोबाईल ने कहां कि क्या हुआ भाई मैंने तो तुम्हें कुछ कहां भी नहीं तो गुसा क्यों हो रहे हो? मुझसे कोई गलती हो गई क्या? मैं माफी चाहता हूँ तुम मेरे बड़े भाई हो यहाँ पर उत्तर हम फिर एक बार देखेंगे चलिफोन के बाते सुनकर मोबाईल ने कहां कि क्या हुआ भाई? मैंने तो तुम्हें कुछ कहां भी नहीं तो गुसा क्यों हो रहे हो? मुझसे कोई गलती हो गई क्या? मैं माफी चाहता हूँ तुम मेरे बड़े भाई हो अंदरे इटेलिफोनीन मात्त केली मबाईल हेलत्तेरी याके अण्ना ये नायत्तु आनन तुन्निग येनो अंदे इल्ला मत नीने के नन्न मेले सिट्टु कोंडिद्धीया निने के नन्न मेले कोपा नन्निंद ये नादलू तप्पागी देया नाननु निनगे क्षमे किलती नी नीनू नन गे दोड़्ड अन्ना नहांगे चली आगे देखेंगे तीसरा प्रश्न परदे के पीछे से चिट्टी ने क्या कहा परदे ये हिंदी निन्दा पत्रा ये नन्दू हेलितू उत्तर हैं परदे के पीछे से चिट्टी ने कहा कि मेरे प्यारे दोस्त तुमने सच कहा समय एक समान नहीं रहता फिर एक बार देखेंगे उत्तर को परते के पीछे से चित्ती ने कहा कि मेरे प्यारे दोस्त तुमने सच कहा समय एक समान नहीं रहता इप परदेया हिंदी निंदा कोटनस से चित्ती निंदा पत्र एहनन なं थिरुतत्तो नन्ना प्रीतिय केलेया नीनु निजा हेलता है दिया नीनु सत्यsite हन्ने हेलता है दिया एन्न सत्यादो समय यावा कलू वंदे तेर नागी इरुब़ दिल्ला समय ये नगते, मिलीन्द मिले बदलागता ये रुथे, सो इली पत्रा अधन्ने हळुथे, एनन खेलुथे, नीन हेलिद्द सरिया गिदे नंना मित्रने, एनन तंद्रे, इली समय ये वागलों वंदे यागेरुवुदिल्ला, चुलिये, प्रष्टो नंवर चा, चिट्टी चिट्टी ने मुस्कुराते हुए क्या कहा? पत्रा मुस्कुराते अंदरे नकता ये निंदू है लितू। एक बर फिल से देखेंगे इस उत्तर को चिठी ने मुस्कुराते हुए कहती है कि इसी लिए मैं तो यही कहती हूँ जो मिल जाए जितना मिल जाए उसी में खुश रहना सीखो अंद्रेली पत्रा नगता हेळत्त अंत्री नन अधिक्के यवागलू हेळता एरतिनी इस्ट सिगुत्तो नाव अधरल्लीने नमग एन सिगुत्तो जो मिल जाए एन सिगुत्तो जितना मिल जाए इस्ट सिगुत्तो अश्टरलीने नावी नाग बेको अंतनरे त्रुप्तियनना काण बेको अश्टरलीने नावो खुशिया गिरुवुदनना नावो कलिया बेको अंतनरे लियार हतारी पत्रा नमगे नगता हेरताई दे सरी ना गुताईता Next, third main question अन्य वचन रूप लिखिये इले नाव वचन वनना बदल इसी बड़ी वेका गिरुशिया पहले हम देखेंगे त्रश्णों को पहला है गलती बाते बात चिठी ठीके तो ये तीनों क्या है? गलती बात चिठी ये तीनों एक वचन है वचन में किते दो रूप पेते एक वचन और बहु वचन तो अभी हमें इनके अन्य वचन रूप यानि कि हमें बहु वचन रूप हमें इसका लिखना है गलती गलतियां बहु वचन बात बातें चिठी चिठी ये ठीके? तो देखेंगे, गल्ति, गल्तिया, तपू, तपूगड़ु, बात, बाते, मातो, मातोगड़ु, चिट्टी, चिठ्थिया, पत्र, पत्रगड़ु, उके, अन्य लिंग रूप लिखिये, यहाँ पर हमें क्या है, दिये हुवे लिंग का परिवर्तन करके, उसके अपोजिट में हमें लिखना है ठीक है अगर स्त्रीलिंग में दिया हो तो हमें उसे पुलिंग में लिखना है और अगर वहाँ शब्द पुलिंग का हो तो हमें उसे स्त्रीलिंग में हमें बदल कर हमें लिखना है ओके ना नेक्स्ट मेंन फोर्थ कोशेन निदेरी लिंगा परिवर्तने माडो दिदे सरी ना वंदवले स्री लिंगा कोट्रे अधना पुरुष लिंगा मड़ेको अमिल पुरुष पुल लिंगा कोट्रे अधने इन माड़ेकरे स्री लिंगा दली नाव अधने इन माड़ेको चाहेगा है ना अगर हम लिंग परिवर्तन करना चाहते हैं लिंग के रूप को बदलना चाहते हैं तो जो शब्द हमें मिला है पहले हमें वह तो पता होना चाहिए ना कि यहां किस लिंग में है तब ही तो हम उसका रूप बदल सकते हैं ना तो चलिए पहले हम लिंग को हैंगे ठीक है भाई भाई यहां किस लिंग में है जी हाँ पुलिंग में है ओके बूड़ा यहां भी पुलिंग शब्द ही है मालकिन मालकिन जी हाँ यहाँ स्त्रीलिंग का शब्द है दादी जी हाँ यहाँ स्त्रीलिंग का शब्द ही है ठीके तो इल्ले इन मड़ोबेकरी नाव लिंगा परिवर्त ने होद ला स्त्रीलिंगा इरोदो पुल्लिंगा माडबेको पुल्लिंगा इरोदो स्त्रीलिंगा माडबेक आदरे नावू इल्ली लिंग पडिवर्तने माडबेक आदरे मोदल नम्ये नंतरे लिंग गुरुतिसुदू बरबेकू आदरे नम्ये नम्ये नंतरे लिंग पडिवर्तने माडबेकू इसलिग किसे कहते है जैम जिसशब्द से स्त्री जाती का भोध है ना ठीक है तो चलिए हम अभी लिंग का परिवर्तन करते है यह फिर हम लिखते हैं भाईज का अन्य लिंग रूप है बहन अब दादिा एक बार फिर से देखेंगे भाय, भहन, बुढ़ा, बुढ़िया, मालिक, मालकिन, मालिक, दादी, दादा, ठीक है, अगर आपको वच्चन और लिंग का डीटेल में अगर आपको वीडियो चाहिए, अगर डीटेल में इसके नोट्स चाहिए, तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिक्रिये, मैं अगले वीडियो में आपको वच्चन और लिंग, इनके उधाहरन सहित, मैं आपको समझानी की जरूर कोशिश करूंगी, चलिये, आगे बढ़ेंगे, ओके ना, वंद वेडे निमगे वच्चन मत्तु लिंग अद्द, ये नंतनले कम्प्लीट इनफ वच्चन, इवेलडन नो, कूड़ आये नंतनले, निमगोस करनानो, नोटस अनन, प्रिपेर माड़ कोंडो, निमगे डीटेल्स गड़ान नानो, कोड़तीन, सरी न, चलिये, आगे बढ़ेंगे, कुर्शन नमबर फाइब, विलोम शब्द लिखिये, विलोम यानी की अपो सच, समान, अंदर, शाशवत, ठीक है, तो चलिये, हम एके करके क्या करऊंगे, इसके बिलोम शब्द लिखियेंगे, यानी की अपोजिट वर्ड्स, विरुद्धार्त का पदा गड़ान ना बर्योनल, बहुत कम, पास, दूर, बड़ा, छोटा, सुन्दर, कुरुप, वो गलत है, सुन्दर का अपोजिट होता है, कुरुप, असुन्दर नहीं होता, ठीक है, अग्रज, अनुज, अग्रजनी की बड़ा, अनुजनी की छोटा भाई, ठीक है, अच्छा, बुरा, दोस्त, दुश्मान, सच, जूट, सत्य, असत्य, सच, असत्य, सत्य, आता है, स असच नहीं आता ठीक है सच का अपोजिट वर्ड होता है जूट समान असमान अंदर बाहर शाश्वत अशाश्वत ठीक है एक बर फिल से देखेंगे बहुत कम पास दूर बड़ा छोटा सुन्दर कुरूप अग्रज अनुच शाश्वत अशाश्वत अच्छा बुरा दोस्त दुश्मन सच जूट समान असमान अंदर बाहर शाश्वत नेक्स्ट कॉशन नमबर 6 में कॉशन नमबर 6 जोड कर लिखे ये जोड कर अंदर होंदिसी बर्योद तो पहले हैं यहाँ पार दो कॉलम हैं पहले हम उन कॉलम को पढ़ेंगे उसको पहला है कॉलम ए इस तरफ का देखेंगे हम हमारी कोई इसमें हमारा थाद सदीं से कॉलम एक ना एक दिन फिफ्ट वन एं बात तुम्हारी ठीक है यह हो गए एक कॉलम का अभी हम भी कॉलम की तरफ जाएंगे तुम्हारा ही राज था यहाँ होना ही था बिलकुल सच है पूछ नहीं रही क्या कसूर है क्या कर सकता है ठीक है यहाँ पर पांच कुशन्स है और आप्शन्स हमें छे मिल रहे है ठीक है केड़ता इल्ला इसमें हमारा क्या कसूर है अंदरे इद्रली नम्म देनु तप्पि दे सडियो से तो यह हो जाएगा तुम्हारा ही राज था सदियो से क्या था तुम्हारा ही राज था अंदरे शत्वान गणिंदा निन्न दे वंदो अधिपत्य वित्तु राज अंदर अधिपत्य ओके ना एक ना एक दिन यहां हो ना ही था बत तुम्हारी बिल्कुल सच है क्या कर सकता है बात तुम्हारी बिल्कुल सच है निन्नमातो निजविदे खंडिता वागे निजविदे चलिए कोशन नंबर सवन को देखेंगे साथ शुद्धर शब्द पर गोला लगाए ये शुद्ध शर्यागिर्वन तहां वन्दो शब्द दा मेले ना वेन माडवे करें सरकल लना भृत्त वन्ना हां पर ठीक है यहां पर तीन तीन शब्द दिये गए इसमें कौन सा शब्द सही धंग से लिखा गया है उस पे हमें घेरा लगान है ठीक है तो एक पहला उन्होंने हमें एक्जामपल के तरपे उदाहरन के तरपे उन्होंने हमें दे दिया है तो फिर भी हम उसे पढ़ेंगे चलीफोन टेलीप यहाँ बराबर होता है ठीक है तो दूसरा है घुसा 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 तो यह हो गया घुसा ठीक है मोबेल मोबाईल मोबाईल तो इसमें कौन सा है बराबर शब्द हैं लिखने के लिए मोबाईल ठीक है फूर्थ है नाराज नाराज नराज कुन सा है सही शब्द नाराज बिलकूल ठीक फिफ्ट वन है उपदेश उपादेश उपदेश क्या कहते हैं उपादेश कहते हैं या फिर उपदेश कहते हैं या फिर उपदेश कहते हैं जी उपदेश सही शब्द है ठीक है तो दूसरे में गुसा, मॉबा, तिसरे में मॉबाइल, फॉर्थ में नाराज और फिर्थ में उपदेश, यह सभी सही शब्द है, ठीक है, आगे बढ़ेंगे, कुशन नमबर आठ, आठवा प्रश्चन है, सही शब्द चुनकर, खाली जगह भरिये, यहाँ पर क्या है, हमें कुछ शब्दों का समूह दे दिया है, अभी हमें क्या करना है, उसी शब्दों में से चुनकर, हमें रिक्तस्तान को भरती करना है, ठीक है, इननतंदे इली, क्यलों ब्रेकर्स नले इन मड़ी दारी, क्यलों दूँ शब्द गढण ननमगे कुटी दारी, आपद गणनली, स गिटर पिटर धूम पूच्छ ठीक है अभी लेसन में बहुत बर बहुत बर यह सारे शब्द आ चुके हैं नाचीदह फॉलोइंग में आ चुका हैं कौशल शुम् में आ चुके हैं तो आसानी से हमें क्या है यह आनसर जो है वो मिल जाएंगे पहला है सदियों से उसका एक छत्र डैश था क्या है आंसर सदियो से उसका एक छत्र डैश था शतमान गणिंद आधरद एक वंदे रीतिया दंतहा अधरदे आधनतहा डैश इत्तू एनित्तू अधिपत्या राज सदियो से उसका एक छत्र राज था है ना चलिए सकेर कोशने चारो और तुम्हारी ही डैश मची हुई है नाल को कड़ेगे निन दे डैश दे ये निदे क्या है जी चारो तरफ उसकी ही धूम ठीक है ओके चारो तरफ तुम्हारी ही धूम मची हुई है याद रखना समय सदा डैश नहीं रहता निन पिरली समय यावागलो डैश इरल्ला कैसा नहीं रहता समय हमेशा अंसर है एकसा बराबर समय हमेशा एकसा नहीं रहता है न याद रखना समय सदा एकसा नहीं रहता समय यावागलो वंदे तेरनागी इरुवु दिल्ला चलिये question number 4 सब तुमपर ही डैश करने लगे इल्लरू निन्ना मेले ये डैश माडू तिरुवरू या करने लगे सब तुमपर ही और इसका answer है गिटर पिटर ठीके सब तुमपर ही गिटर पिटर करने लगे तो बताएए अब तक जो हमने डिसकस किया उसके आधार पर सब लोग किस पर गिटर पिटर करने लगे किस पर मुझे comment box में लिखें जरूर बताएए चलिये question number 9 कनड या अंग्रेजी में अनुवाद कीजिए मैंने यहाँ पर English और कनड दोनों का भी अनुवाद दिया है अगर आप चाहें तो दोनों भी notes कर सकते हैं नहीं तो आपको English अगर आपको सब्सक्राइब होता है तो English में आप note down कर लिए answers और फिर आपको कनड़ा easy होता है तो कनड़ा में note down कीजिए नहीं तो दोन भी कर सकते हैं पहला है मुझसे कोई गलती हो गई क्या और इसका अंग्रेजी अनुवाद है डिड आइ डू सम्थिंग रोंग अंसर फिर एक बार देखिए डिड आइ डू सम्थिंग रोंग इसका कनड अनुवाद है ननिंड ये नादरू तप्पागि देया ठीक है ननिंड ये नादरू तप्पागि देया सगेंड कोशन है अपनी आवाज सुने महिनों बीत जाते है इसका अंग्रेजी अनुवाद है मन्स पास बाइ लिसनिंग तो मै वोईज आंसर वन्स अगेंड मन्स पास बाइ लिसनिंग तो मै वोईज खरणडा है नन्न दे ध्वनी केळी तिंगलू गळे कलेदू होगी वे क्या है नन्न दे ध्वनी केळी तिंगलू गळे कलेदू होगी वे नेक्स्ट थे थर्ड कोशन आज तुम मुझे उपदेश दे रहे हो आज तुम मुझे उपदेश दे रहे हो इसका अंग्रेजी अनुवाद है इसका कर्ना अनुवाद है इवत्तु नी ननगे उपदेशा कोड़ुति देया चौता है लोग लिखना ही भूल गए इसका अंग्रेजी अनुवाद है पीपल फोर्गोट टु राइट जनरू बरे युवुदन्ने मरे तु बिट्टि दारे जनरू इनरे बरे युवुदन्ने मरे तु बिट्टि दारे आगे देखेंगे पाच्वा प्रश्ण तुम सत्य कह रही हो उसका अंग्रेजी अनुआद होता है You are telling the truth नीनो सत्य हेलुति दिया सरी ना? आगे देखेंगे question number 10 निमन लिखित वाक्यों में प्रयोक्त सर्वनाम शब्दों को रेखांकित कीजिये सर्वनाम यानि की वह शब्द जो हम नाम के जगह पर हम इस्तमाल करते हैं सर्वनाम यानि की प्रनावन तो चलिया यहाँ पर कौन कौन से देखेंगे पहला है तेरी अवकात ही क्या है मेरे सामने तेरी अवकात ही क्या है मेरे सामने यहाँ पर रेखांकित है निकी अंडर लाइन माड़ वह शब्द जो हम इस्तमाल करते हैं मुझे से क्या होता है यहाँ पर सर्वनाम ठीक है कौशन नम्बर चार यहाँ दादी का बक्सा है यहाँ पर यहाँ इदू उक्ये ना यह सभी क्या है सर्वनाम है ठीक है मैं बहुत जल्द सर्वनाम पर भी एक वीडियो आपको बना के देदूंगी चलिए आगे देखेंगे क्रिया भाशा ग्ना ठीक है क्रिया क्या है यहाँ पर कुछ उधारण दिये है उन उधारण के मध्यम से हम क्रिया के बारे में जानेंगे अली पुस्तक पढ़ रहा है यहाँ पर देखिये पढ़ रहा है यह क्या है अंडरलाइन ड़े बाहर बारिश हो रही है लड़का पलंग से गिर गया यहाँ पर अंडरलाइन है चुन्नो दवड रहा है जिन शब्दों से किसी कार्य के करने या होने का पता चले उन्हें क्रिया कहते है क्लिया का मतलब है रहा है रहा है या पर जिन शब्दों से या यानि कि अब हम एक वाके को लो तो उस वाके में हमें जिन शब्दों से यहाँ पता चलता है कि यहाँ पर जो काम है वहाँ काम हो रहा है या फिर काम का पता चलता है कि काम यह हो रहा है तो उसे क्या कहते हैं जी हम क्रिया कहते है तो क्रिया में कितने भेद हैं क्रिया में दो भेद है सकर्मा क्रिया और अकर्मा क्रिया ठीक है तो यह दो भेद क्या है हम रिया में देखते हैं रिया के उदारन है तो यहाँ पर हम उपर जो हमने चार संटेंस पढ़े हैं चार वाक्य पढ़े हैं तो उनमें भी देखे हैं जो अंडर लाइन है पढ़ रहा है तो यहाँ पर अली कौन सा काम करना है पुस्तक पढ़ने का यहां पर पढ़ रहा है क्या है अली का अली जो काम कर रहा है उस काम को यहां पर बता रहा है है ना तो वही पर पढ़ रहा है यहां पर पढ़ क्या है पढ़ रहा है क्या है क्रिया हो गया बाहर बारिश हो रही है बारिश हो रही है हो रही है ना लड़का पलंग से गिर गया लड़का पलंग से क्या हो गया गिर गया गिर गया अगर लड़का पलंग पे सो गया होता तो यहाँ पर सो गया क्या है क्रियापद होता लेकिन यहाँ पर क्या हो गया लड़का पलंग से नीचे गिर गया तो गिर गया यहाँ पर क्रियापद हो क्लिया की बारे में जाना है तो उस हम नह fidelity क्रिया कर्के उसके आधारस सकंप्रेंते हिए इगागले नाव क्रिये बग्ये तिल कोंडी विरी वो दा क्रिये बग्ये तिल कोंडी वी क्रिये वंद प्रकारगल बग्ये तिल कोंडी विरी सकर्मक्का कर्मक्का अन्त हेले सो इगेन मडोनो नाव तिलदु कोंडी दूरो तेलिदे कोंड़ा वंदू ग्ण्यान अधा आधार अधा मेले ये ये कोटन तहां वंदू ये नन तंद्रे नाव कोशन्स गड़ाना इले बिड़ सोण तो यहाँ पर कुछ क्लिया पर हमें मिले है ठीके कोन-कोन सहे सुने मची घूमते करोगे गे ठीके सभी क्या है ये सभी क्लिया शब्द है तो चलिए पहले देखेंगे सब तुम्हें अपनी छाती से लगाए डैश है कोटन तहां उन्द क्लिया गड़ाना बड़ सोन ले सब तुम्हें अपनी छाती से लगाए डैश है यहां हमने अभी पड़ा है ना थोड़ी देर पहले ही जी हां घूमते सभी तुम्हें अपनी छाती से लगाए घूमते हैं अल्लारू निननना तनर दे के अच्चिकुंडो तिरगुत तारे घूमते यहने की तिरगुत तुम क्या डैश नीनू एनू एनू इलेन बरते अंसर करोगे माड़तिया तुम क्या करोगे नीनू येनू माड़तिया अन्ते केड़ दंगे उक्या ना चारो और तुम्हारी ही धूम डैश है यहां भी हमने पड़ा है मच्ची ठीक है चारो और तुम्हारी ही धूम मच्ची हुई है चोता है अपनी आवाज डैश मुझे महिनों बीत जाते है यह भी हमने अभी पड़ा है अपनी आवाज नन्ना द्वनी केलिये नन्ना द्वनी डैश ननगे तिंगलुगले कलेदु होगी वे चोता है अपनी आवाज सुने मुझे महिनों बीत जाते है आगे देखेंगे पाच्वा है मिठी मेरे सलोने मुख पर डैश जाए मिठी मेरे सलोने मुख पर डैश जाए मिठी नन्नू नन्ना सुन्दर मुख दा मेले डैश इन बरते कोन सा बचगाए यहाँ पर सुने मची गुमते करोगे सब तो हमने इस्तमाल कर दिया प्रयोग में आग चुके है तो बचा गिर मिठी मेरे सालोने मुख पर गिर जाए धूड़ू नन्ना मुखदा मेले बीड़ूते जोड कर लिखिये चले यहाँ पर भी क्या है कुछ हमें अंग दिये है हमारे शरीर के अंग और दूसरी तरफ है उनसे हम क्या काम करते हैं यह तो हमने बहुत सरे पढ़ा है बहुत बार पार्ट्स ऑफ दा बॉड़ी और उसके वर्क्स है न हमने पढ़ा है न तो चलिए देखेंगे पहले देखेंगे कान से दूसरा है आख से तीसरा है नाक से चोता है दिमाग से पाच्वा है हाथ से तो हम क्या करते हैं कान आख नाक दिमाग हाथ इनसे हम कौन-कौन से काम कर करते हैं चलिए इस तरफ देखेंगे देखते हैं सोचते हैं सुनते हैं काम करते हैं सुंगते हैं तो पहले हम इसे जोड जोडेंगे फिर से हम लिखेंगे ठीक है कान से क्या करते हैं कान से सुनते हैं कान से सुनते हैं जोड कर लिखिए गान तो कान से हम क्या करते हैं सुनते है आख से देखने का काम करते है ना सो आख से देखते है नाक से कुछ वो कैसे आती है हमें नाक से आती है ना तो सुंगने का काम कौन करता है नाक से सुंगते है नाक से सुंगते है तो चले दिमाग से हाँ यह बहुत बड़ा काम करता है दिमाग क्या करता है सोचने का काम ठी तो दिमाग से सोचते हैं, हाथ से क्या करते हैं हमारे हाथ, बहुत सारे धेर सारे काम करते हैं, ठीक है, तो हाथ से काम करते हैं, तो यह भी क्या है, क्रिया के आधारित ही, यह भी प्रश्न है, तो थर्ड कोशन है, वो भी क्रिया के आधारित ही है, क्लिया शब्दों को ढूंड कर लिखिए उधारन के लिए गाना यहाँ पर उन्होंने दिया है इसमें से हमें देखना है देखकर हमें क्या है यहाँ पर क्लिया पदों को ढूंड कर हमें लिखना है यहाँ पर सरकल लगाने में थोड़ी मुश्किल हो रही थी तो इसलिए मैंने यहाँ पर सरकल नहीं लगाया है तो मैंने डारेक्ट क्या किया है आपको मैंने आंसस दिया है लेकिन आप अपने किताब में जरूर पैंसिल से क्या केजिए आप राउंड अप कर लिजिए ठीक है उधान के लिए गाना हो गया बाद में होता है खाना ठीक है यहाँ पर गाने के नीचे ही आ गया देख खाना आता है देखे ठीक है बाद में आता है सोना बाद में आ जाएगा पढ़ना नेक्स्ट है चकना चकना यानिके टेस्ट नोडो लिखना बर्यो दो नाचना डांस मोडो दो देखना नोडो दो हसना नगो दो ठीक है तो यह सारे क्या हो गए यहां सारे क्रिया के ही शब्द हैं खाना सोना पढ़ना चक्खना लिखना नाचना देखना हसना ठीक है तो अभी मैंने यहाँ पर एक क्रिया शब्द है मैंने ढूंड कर आपको दिये दिया है अभी आपका काम है कि इन क्रिया शब्दों को आपको इस बॉक्स में ढूंड कर उन पर घेरा लगाना है ओके तो चलिए यहाँ पर अध्यन संकित देख लेंगे विवीद प्रकार की कंपनियों की प्रेट फोन है सबसे बढ़िया वन प्लस है ठीक है तो उन सब की लिस्टा बना रही है और वाद में दूर दर्शन चैनल है निकि आपके टीवी चैनल दूर दर्शन हैनी की टेलिविजन ठीक है जो दूर के हमें दर्शन कराता हूं घर बैठे ही तो उसकी आप चैनलों की एक लिस्ट बना लिजिए और दूसरा है आपके लिए कार है प्रोजेक्ट वर्क है विविद प्रकार की चिठीयां और डाक टिकेटों का संग्रह चात्रों से करवाईए शायद ही आप में से किसी ने चिठीयों को लिखा होगा या फिर पढ़ा होगा या फिर कहीं ने तो मोबाइल नहीं थी जिए जब वे चोटे थे जब आपके दादा दादी थे तब तो नहीं थे ठीक है मोबाइल वगेरा तो देखिए अगर आपको कहीं उनसे एकाद चिठी मिल जाए तो देखिए नहीं तो डाग घर जाईए वहाँ पर टिकेट्स ओके टिकेटों का यह उ बड़े मज़ेदार बात है आपको भी बड़ा अच्छा लगीगा वो सब देखर जानकर वो कैसे का काम आते थे ओके ठीक है तो वीडियो को अंते तक देखने के लिए धन्यवाद मेरे साथ इससे ही बने रहिए आपके अगले लेसंस के कुशन आंसस को देखने के लिए औ और लेसंस को देखने के लिए तैंक यू